आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने उत्पादकता संबद्ध प्रोत्साहन योजना की शुरू, कहा देश के विनिर्माण में तेजी लाएगी ये योजना। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के अवसर पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने भारत की भाषाई विविधता को बताया देश की आधारशिला। मध्यप्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष चुने गए गिरीश गौतम, कल से शुरू हो रहा है राज्य विधानसभा का बजट सत्र। और अच्छी खबर श्रृंखला में आज सुनिए भारत भवन में मजदूरी करने वाली कलाकार भूरी बाई की कहानी। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि केंद्र सरकार ने विभिन्न क्षेत्रों के लिए उत्पादकता संबद्ध प्रोत्साहन योजना की शुरुआत की है। इस योजना से देश में विनिर्माण में तेजी लाने का अनूठा अवसर उपलब्ध कराया है। कल नीति आयोग की शासी परिषद की छठी बैठक में श्री मोदी ने राज्यों से इस योजना का भरपूर उपयोग करने, दुनिया भर से अधिकतम निवेश आकर्षित करने और कॉरपोरेट करों में कटौती का लाभ लेने की अपील की। प्रधानमंत्री ने कहा कि केंद्र और राज्यों को मिलकर काम करना चाहिए ताकि सहयोग अधिक सार्थक हो सके। उन्होंने राज्यों से अपील की है कि वे जिलों में भी प्रतिस्पर्धा और सहयोगपूर्ण संघवाद को बढ़ावा दें। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने आज कहा कि भारत की भाषाई विविधता देश की प्राचीन सभ्यता की आधारशिला है। वे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के अवसर पर शिक्षा और समाज को समावेशी बनाने के लिए बहुभाषिकता के बारे में वेबिनार को संबोधित कर रहे थे। राज्य विधानसभा का बजट सत्र कल 22 फरवरी से शुरू हो रहा है। इससे पहले भाजपा विधायक दल ने विधानसभा अध्यक्ष पद के लिए गिरीश गौतम के नाम पर मुहर लगा दी है। इसके बाद श्री गौतम ने आज विधानसभा पहुंचकर अध्यक्ष पद के लिए अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। पेश है एक रिपोर्ट।
रीवा जिले से चार बार के भाजपा विधायक गिरीश गौतम ने रविवार को विधानसभा सचिवालय में अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। तत्कालीन कांग्रेस सरकार के अल्पमत में आने के बाद पिछले साल मार्च से यह पद रिक्त है। कोविड 19 महामारी के चलते स्पीकर के लिए चुनाव आयोजित नहीं किया जा सका था। वर्तमान में भाजपा विधायक रामेश्वर शर्मा राज्य विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर हैं। इस बीच पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने ट्वीट में कहा कि पद की संवैधानिक गरिमा को देखते हुए अध्यक्ष के पद के लिए निर्विरोध चुनाव के लिए अपना पूर्ण सहयोग का निर्णय लिया है। 230 सदस्यीय मध्य प्रदेश विधानसभा में भाजपा को 126 विधायकों के साथ बहुमत प्राप्त है। मध्य प्रदेश विधानसभा का बजट सत्र 22 फरवरी से 26 मार्च तक आयोजित किया जाएगा। पूजा पीवर्धन, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आपका स्वागत है। हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज सुनिए भोपाल के अंतर्राष्ट्रीय कला केंद्र भारत भवन में मजदूरी करने वाली जनजातीय कलाकार भूरी बाई की सफलता की कहानी।
भारत भवन में मजदूरी से लेकर मुख्य अतिथि तक का सफर तय करने वाली मध्य प्रदेश की महिला जनजातीय कलाकार भूरी बाई की यात्रा कई लोगों के लिए प्रेरणादायी है। जब इस इमारत का निर्माण शुरू हुआ तो वे मात्र छह रुपए की दिहाड़ी पर एक मजदूर के रूप में यहाँ काम करती थीं। उन्होंने कभी यह उम्मीद नहीं की थी कि इस भारत भवन में कभी वह मुख्य अतिथि भी बनेंगी। भूरी बाई को हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। वे आदिवासी चित्रकला का एक सशक्त हस्ताक्षर हैं।
मुझे ये अवार्ड मिला है उसके बारे में मुझे, क्योंकि मैं अनपढ़ हूँ, पढ़ी लिखी तो हूँ नहीं, लेकिन लोग बार मुझे बोल रहे हैं कि बहुत बड़ा आप अवार्ड लेने जा रही हो और मैं प्रधानमंत्री से भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ और शासन से भी बहुत ही धन्यवाद देना चाहती हूँ कि मुझे इतना बड़ा अवार्ड मिल रहा है और मैं लगातार अपनी कला बहुत मन लगा के मैं लोगों को बांटती हूँ और दिखाती हूँ और लोग बार समझते हैं, खरीदते हैं और उनको बहुत अच्छे से मैं अपनी कला के बारे में समझाती हूँ। मेरे घर परिवार में जो है, मेरे परिवार में कोई ऐसे थे नहीं कला मतलब बढ़ाने वाले, लेकिन मैंने आज इन दिनों में मैंने अपने परिवार में अपनी बहू, अपनी बेटियों को और अपने और भी हमारे समाज वालों को मैंने सबको कला बांटी है।
प्रसिद्ध कलाकार जे स्वामीनाथन ने उनकी कला को पहचाना और उसे आगे बढ़ाया। भारत भवन के स्थापना दिवस पर भूरी बाई ने अपने अनुभवों को साझा करते हुए कहा कि भारत भवन में एक मजदूर के रूप में काम करना उनके जीवन का महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ। उन्होंने मुख्य अतिथि बनने को एक भावनात्मक क्षण बताते हुए कहा कि भारत भवन ने उन्हें अपनी कला को निखारने के लिए एक मंच और नए अवसर दिए। पूजा पीवर्धन, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
गेहूँ समर्थन मूल्य खरीदी के लिए प्रदेश में चल रही पंजीयन प्रक्रिया में किसान तेजी से पंजीयन करवा रहे हैं। उल्लेखनीय है कि पंजीयन की आखिरी तारीख 25 फरवरी कर दी गई है। होशंगाबाद में 140 केंद्रों पर पंजीयन कार्य सुचारू रूप से जारी है। पंजीयन केंद्र रविवार को भी खुले रहे। वहीं श्योपुर संवाददाता ने बताया है कि जिले में अट्ठारह हजार पाँच सौ अड़सठ किसानों द्वारा रबी फसलों का पंजीयन कराया गया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। महिलाओं के विरुद्ध घटित होने वाले अपराधों के प्रति जागरूक करने सतना पुलिस अधीक्षक कार्यालय में आज एक दिवसीय महिला अपराध जागरूकता प्रशिक्षण का आयोजन किया गया। शिवपुरी जिले के शासकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्था में तेईस फरवरी को सुबह नौ बजे से प्लेसमेंट ड्राइव का आयोजन किया जाएगा। राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ओरछा धाम के करीब पर्यटन ग्राम लाडपुरा में राधापुर विलेज होम स्टे बनाया गया है। कटनी जिले में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत बेटी बचाने और उसे पढ़ाने का जन जागरूकता अभियान संचालित किया जा रहा है।
और कोरोना को जड़ से खत्म करने के लिए जबलपुर जिले में भी व्यापक स्तर पर टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने उत्पादकता संबद्ध प्रोत्साहन योजना की शुरू, कहा देश के विनिर्माण में तेजी लाएगी ये योजना। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के अवसर पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने भारत की भाषाई विविधता को बताया देश की आधारशिला। मध्यप्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष चुने गए गिरीश गौतम, कल से शुरू हो रहा है राज्य विधानसभा का बजट सत्र। और अच्छी खबर श्रृंखला में आज आपने सुनी भारत भवन में मजदूरी करने वाली कलाकार भूरी बाई की कहानी। इस बुलेटिन में इतना ही। अंत में एक संदेश, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।